लोटस आयरुवेदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं उत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे सर्दियों में अंजीर कैसे खाएं मैं कुछ तरीके बता रहा हूं अगर उस तरह से अंजीर आप खाते हैं तो आपके सरीर में बनी रहेगी गर्माट तो आई शुरू कर आज के वीडियो लेकिन उससे पहले बोलना चाहूंगा चैनल आपने अभी तक सब्क्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्क्राइब कर लें बेल आइकोन की घंठी बाज जा दें जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिले तो आईए शुरू कर रहे है अंजीर पोशक तत्तों से भरपूर होता है अंजीर में कैलसियम, आइरन, मैंगनिसियम और कोटिसियम जैसे पोशक तत्तों पाय जाते हैं इसके अलावा अंजीर में फाइवर और बिटामीन के भी होता है आपको बता दें कि अंजीर की तासीर गर्म होती है ऐसे में अगर आप सर्दियों में निमित रुप से अंजीर का सेवन करेंगे तो इससे आपको काफी लाब मिलेगा अंजीर खाने से रोक प्रत्रोदक छमता मजबूत होती है इससे पाचन सक्ती मजजूद बनती है और कब्ज से छुटकारा मिलता है सर्दियों में अंजीर कैसे खाएं तो पहला है अंजीर को दूद में उबाल कर खा सकते हैं आप सर्दियों में अंजीर खाना बेहत फायदेबंद होता है अंजीर की तासीर गर्म होती है है इसमें कैल्सियम भी होता है जो हड्यों को मजबूत बनाता है सर्दियों में अगर आपको जोडों हड्यों का दर्द परिशान करता है तो आपको दूद में अंजीर मिला कर खा सकते हैं कि इसके लिए आप एक दो ग्लास दूद लें इसमें एक अंजीर डालें और अच्छी तरह से उबा लें फिर इस दूद को आप रात को सोते समय भी पी सकते हैं रोजाना अंजीर वाला दूद पीने से आपको ताज़त मिलेगी आपके जोड़ों के दर्द से भी आपको आरम मिलेगा दूसरा है अंजीर का सेख पिए आप शर्दियों में अंजीर का सेख पी सकते हैं इसके लिए आप रात पर अंजीर को पानी में भूब कर रख दें सुबह रोजाना अंजीर सेख पीने से आपको काफी लाब मिलेगा अंजीर का सेख बनानी के लिए आप एक गिलास दूद लें इसमें एक केला भीगवे अंजीर और सहर डालें अब इसे ब्लेंड कर लें फिर इसे पी लें आप अंजीर सेख का सेवन बरक आउट करने के बाद भी आप कर सकते हैं इससे आपको इंस्टेंट इनर्जी मिलेगी और दिन भर उरजा बनी रेगी रोजाना अंजीर सेख पीने से आपकी इम्मिनिटी बुष्ट होगी और मौसमी बीमारियों से बचा होगा तीसरा अंजीर को ब्रेक फास्ट में सामिल करें सरद्यों में आप अंजीर को अपमें ब्रेक फास्ट में सामिल कर सकते हैं इसके लिए आप ओट्स मूसली या जय में अंजीर मिला कर खा सकते हैं आप चाहें तो फलों के साथית मिक्स करके भी अंजीर का सेवन कर सकते हैं इसके लिए आप एक बाउन में फल लें, इसमें अंजीर के छोटे-छोटे टकुलों में काट कर डालें, आप इसे ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं, इससे आपको काफी लाब मिलेगा, आपका पेट लंबी समय तक भरा रहेगा और आप एनर्जेटिक महसूस करेंगे. चोटा है, भीगे हुए अंजीर का सेबन करें, आप चाहें तो सर्दियों में सिर्फ भीगे हुए अंजीर का भी सेबन कर सकते हैं, इसके लिए दो-तीन सुखे अंजीर लें, आप अंजीर को पानी में भीगो कर रख दें, सुबह उठकर के अंजीर का सेबन कर लें, रोजान भीगे हुए अंजीर खाने से आपकी सहत को कई लाब मिलेंगे भीगे हुए अंजीर शरीर की इम्मुनिटी बूस्ट करते हैं साथ ही पाचन सक्ति को भी मजबूत बनाते हैं तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कशा लगा कमेंट करके जुरू बताएं धन्यवाद